हेलो एवरीवन, नमस्कार। मैं हूं रमन मिश्रा, स्वागत है आपका Pariksha Plus चैनल पर। दोस्तों, U P triple S C lower का पहला टेस्ट आपने दिया है, अभी भी टेस्ट लाइव चल रहे हैं। टेस्ट पहला आपका कंप्लीट हो चुका है और दूसरा टेस्ट आपका तेरह तारीख को है। पहला टेस्ट जो आज ग्यारह तारीख को आपका हुआ, उस टेस्ट में आपने बहुत अच्छे से पार्टिसिपेट किया काफ़ी लोगों ने। सेकेंड टेस्ट में आप अपने दोस्तों को भी ज़रूर बताएं। टेस्ट पूर्णतया निःशुल्क है, बारह टेस्टों की यह सीरीज है। आज मैं आपके सामने जो टेस्ट आपने दिया है, टेस्ट आपका जो प्रथम है, इसकी सबसे पहले तो PDF आपको बगल में दिख रही होगी, क्वेश्चन जो आपके पेपर हैं कि कौन कौन से आपके क्वेश्चंस रहे। मैं छिहत्तर से लेकर एक सौ पचास तक क्वेश्चंस के आपके व्याख्यान दूंगा, यानी पॉलिटी के जो आपके क्वेश्चन है जिसकी शुरुआत छिहत्तर नंबर क्वेश्चन से होती है और एक सौ पचास नंबर तक के जो प्रश्न आपके हैं उनके बारे में मैं आपको एक एक सारी चीज़ें, इंपॉर्टेंट पॉइंट, उनके साथ रिलेटेड जो बिंदु हैं जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण हो सकते हैं, वो मैं आपको बताऊंगा। अगर आपने टेस्ट दिया है तो नीचे comment बॉक्स में यूट्यूब के जरूर एक बार मेंशन करिए, आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें कि टेस्ट हमारा कैसा लगा। टेलीग्राम से हमारे जो लोग जुड़े हैं वो टेलीग्राम पर अपनी प्रतिक्रिया दें, और जो लोग हमारे ग्रुप पर फेसबुक पर जुड़े हैं वो एक बार ज़रूर ग्रुप में पोस्ट करिए कि कैसा रहा आपके लिए टेस्ट और कैसा मददगार ये साबित हो रहा है, जिससे कि हमें भी थोड़ी ऊर्जा आपसे मिलती रहे आपके comment के माध्यम से और हम अपने इस क्रियाकलाप में बेहतर से बेहतर कर पाएं। दोस्तों, मैं शुरुआत करता हूं आपके छिहत्तर नंबर क्वेश्चन से। अगर क्वेश्चन पेपर आपके पास नहीं है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पर क्वेश्चन पेपर के PDF की लिंक लगी है, पहले क्वेश्चन पेपर आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ आपके बगल में जो है क्वेश्चन पेपर आपको दिख रहा होगा कि कौन कौन से क्वेश्चंस पर, पर मैं शुरू करने जा रहा हूं। तो एक बार सारे लोग कंसंट्रेट हो जाएं और शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर छिहत्तर से। छिहत्तर क्वेश्चन आपका कह रहा है कि उस रिट को क्या कहते हैं जिसे उस अधिकारी यानी अथॉरिटी के विरुद्ध दायर किया जाता है जो किसी व्यक्ति को बंदी बनाकर रखता है। बंदी बनाना यानी डिटेन करना। यानी आपसे छिहत्तर नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि अगर किसी व्यक्ति को बंदी बनाया जा रहा है, ठीक है, बंदी अगर कोई व्यक्ति बनाया गया और उस व्यक्ति के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं मिलती है तो आप किस रिट के माध्यम से, क्योंकि आपको बंदी बनाया गया तो मौलिक अधिकारों का हनन है, ठीक है, मौलिक अधिकारों का हनन हुआ तो आप कहां पर जाएंगे? अनुच्छेद बत्तीस के तहत सीधे सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं या फिर अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत किस, तहत किसी भी उच्च न्यायालय में आप जा सकते हैं, जिससे कि आप अपने मूल अधिकारों की रक्षा कर सकते हैं। तो और मूल अधिकार एक विशेष अधिकार हम जानते हैं, यह राज्य के विरुद्ध अधिकार हैं। इसमें जो ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है बंदी प्रत्यक्षीकरण जो है अभिलेख यानी रिट, दूसरा है परमादेश रिट, तीसरा है प्रतिषेध रिट, चौथा है उत्प्रेषण। ऑप्शन इसमें क्या सही होगा कि क्योंकि किसी व्यक्ति को बंदी बनाया गया तो बंदी प्रत्यक्षीकरण अभिलेख यानी बंदी प्रत्यक्षीकरण जो रिट होती है यह दायर की जाएगी।
इसको इंग्लिश में बोलते हैं हैबियस कॉर्पस। यानी ऑप्शन आपका ए सही होगा छिहत्तर का, क्योंकि इसके द्वारा बंदी प्रत्यक्षीकरण के माध्यम से हम रिट दायर करेंगे और रिट से हम पता कर सकते हैं कि जिस व्यक्ति को बंदी बनाया गया वो व्यक्ति आपका कहाँ है। आप जानते हैं कि पांच प्रकार की रिटें हमारे जो है इस समय सुप्रीम कोर्ट और उच्च न्यायालय के द्वारा चलाई जा रही हैं। हमें अधिकार मिले हैं, अनुच्छेद बत्तीस हमें अधिकार देता है और अनुच्छेद दो सौ आपका छब्बीस अधिकार देता है, जिसके तहत जा सकते हैं। वो पांच प्रकार की बंदी आपकी ये होती है, पहली प्रत्यक्षीकरण, दूसरा आपका जो चलता है ये परमादेश होती है, और तीसरा होता है उत्प्रेषण, चौथा जो चलता है ये आपका होता है प्रतिषेध, और पांचवा होता है अधिकार परीक्षा। ठीक है, तो पांचों प्रकार की रिट के बारे में मैंने पीडीएफ में दे रखा है, आप वहां से पढ़ सकते हैं। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, लगातार क्वेश्चन पूछे गए हैं। हमने उन्हीं उन्हीं क्वेश्चंस को सेलेक्ट किया है जो आपके परीक्षाओं में आए हैं और भविष्य में आएंगे। ऐसा नहीं है कि ये सारे क्वेश्चन सिर्फ आपके लोअर में हेल्पफुल होंगे, आप फ्यूचर में कोई भी परीक्षा देंगे, हालांकि हर परीक्षाओं के लिए हम अलग अलग टेस्ट सीरीज आपके लिए जरूर लॉन्च करेंगे, हमारी ये कोशिश होगी। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं सतहत्तर नंबर, दूसरे क्वेश्चन को पढ़िए थोड़ा सा। मैं बोल रहा हूं कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जाता है। महाभियोग यानी इंग्लिश में बोलते हैं इंपीचमेंट। ठीक है, इंपीचमेंट, इसमें ऑप्शन क्या दिया है, पहला दिया है आर्टिकल इकतीस, दूसरा दिया आर्टिकल इकतालीस, तीसरा दिया आर्टिकल इक्यावन, चौथा दिया आर्टिकल इकसठ। ऑप्शन आपका कौन सा सही होगा? अगला जो सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है डी सही होगा, क्योंकि आर्टिकल इकसठ में ही इंपीचमेंट के बारे में दिया है, और वो भी खासकर किसके, राष्ट्रपति पर अगर इंपीचमेंट लगाना है तो आर्टिकल इकसठ का प्रयोग करते हैं। उसमें संविधान में कि इस आपके अनुच्छेद में बाकायदा उसका उल्लेख है कि राष्ट्रपति पर इंपीचमेंट कैसे लगेगा। थोड़ी सी जरूरी बात कि जब संविधान का राष्ट्रपति अतिक्रमण करता है तो उस पर महाभियोग चलाया जाता है। महाभियोग की प्रक्रिया किसी भी सदन में प्रारंभ की जा सकती है और जिस सदन में ये आना होगा उससे पहले, ठीक है, एक वहां पर प्रस्ताव लाया जाता है। उस प्रस्ताव पर कम से कम एक बटे चार जितने संसद के सद, उस सदन के सदस्य हैं उनकी अनुमति सबसे पहले चाहिए। और दूसरी चीज, चौदह दिन पूर्व राष्ट्रपति को सूचना भी देनी पड़ती है। ये दोनों तथ्य बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, बाद में दोनों सदनों में पेश किया जाता है और दोनों सदनों में इसको दो तिहाई बहुमत से पास कराना जरूरी होता है। तो ये राष्ट्रपति के इंपीचमेंट की प्रक्रिया होती है जो आर्टिकल इकसठ में व्याख्या की व्याख्यायित की गई है। अगला है अठहत्तर आपका क्वेश्चन। अठहत्तर कह रहा है भारत के संविधान की छठी अनुसूची के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ठीक है, छठी अनुसूची जो है इसमें आपसे बात कर रहा है कि कुछ कथन दिए गए हैं। आपका अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है। अगला अठहत्तर का पहला जो आपका कथन कह रहा है, ये कह रहा है सभी उत्तर पूर्वी राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों को छठी अनुसूची के प्रावधानों के अंतर्गत प्रशासित किया जाता है। और दूसरा दे रखा है संसदीय अधिनियम राज्यपाल या राष्ट्रपति की सहमति के बिना इन क्षेत्रों पर लागू नहीं होते। उपयुक्त में से कौन सा सही है?
ठीक है, ऑप्शन ए दे रखा केवल एक, दूसरा दे रखा केवल दो, तीसरा दे रखा है एक और दो दोनों, और चौथा कह रहा है ना एक ना दो। इसमें देखिए जो पहला कथन कह रहा है कि सभी उत्तर पूर्वी राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों को छठी अनुसूची के प्रावधानों के अंतर्गत प्रशस्ति है। तो छठी जो आपकी अनुसूची है यानी छठवीं अनुसूची है, छठी अनुसूची में केवल चार राज्यों की जनजातियों के बारे में वर्णन है। तो पहला कथन आपका गलत होता है। कौन कौन से वो आपके राज्य हैं? इसमें उत्तर पूर्व के चार राज्य आते हैं जो आपका है असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के ही बारे में आपकी छठी अनुसूची इनकी जनजातियों के बारे में प्रबंध करती है, इसलिए पहला आपका कथन गलत हो गया। दूसरा हम देख लेते हैं, संसदीय अधिनियम राज्यपाल या राष्ट्रपति की सहमति के बिना इन क्षेत्रों पर लागू नहीं होते हैं। तो दूसरा आपका बिल्कुल सही है, ठीक है, क्योंकि राज्यपाल या राष्ट्रपति ही जनजातीय ये जितने मामले होते हैं वो उसके अधीन आते हैं। जनजातीय क्षेत्रों की घोषणा करना, तमाम ऐसे कार्य होते हैं राष्ट्रपति या राज्यपाल के, खासकर राष्ट्रपति के, तो वो इसी से सारी चीजें प्रविष्ट होती हैं। तो दूसरा आपका ऑप्शन सही होता है, दूसरा कथन सही है और पहला कथन हमारा गलत है, ध्यान रखिएगा। अगला बढ़ते हैं, उन्यासी कह रहा है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना, preamble of the Indian constitution, कितनी बार संशोधित की गई है। मैंने प्रस्तावना आपको पढ़ाया था, उसमें मैंने बताया था कि कब ये संशोधित हुई, कौन कौन से नए वर्ड जोड़े गए। बहरहाल आप लोगों को भी मालूम है कि प्रस्तावना हमारी केवल आज तक एक बार संशोधित हुई है। ऑप्शन ए इसमें सही हो जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर उन्यासी आपका। क्वेश्चन नंबर उन्यासी आपने पढ़ा होगा कि प्रियम्बल में कितनी बार आज तक संशोधन हुआ है। तो प्रियम्बल में संशोधन आपका केवल एक बार हुआ है और इसका ऑप्शन आपका ए सही हो जाएगा। प्रियम्बल में संशोधन कब हुआ है? अठारह दिसंबर की बात है आपका नाइनटीन सेवेंटी सिक्स। उस दौरान जो है इंदिरा गांधी की सरकार थी और इंदिरा गांधी की सरकार में प्रियम्बल में आपका पहली बार संशोधन किया गया था, केवल एक बार हुआ है। तो इसका आंसर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो आपका दिया है क्वेश्चन नंबर अस्सी, अस्सी नंबर क्वेश्चन, इसमें कह रहा है भारतीय संविधान का कौन सा भाग मौलिक अधिकारों से संबंधित है। भाग तीन सारे लोग जानते हैं कि जो हमारा भाग तीन है भारतीय संविधान का, ये हमारे मौलिक अधिकारों से संबंधित है। भाग तीन को मैग्ना कार्टा भी संविधान का बोला जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है इक्यासी नंबर की भारतीय संविधान की नौवीं अनुसूची में रखे गए एक्ट को किस अनुच्छेद ने बचाया है। यानी वो एक्ट आपके जितने भी नौवीं अनुसूची के अंतर्गत आते हैं उनको संविधान में एक विशेष जगह दी गई है और वो अनुच्छेद इकतीस बी के अंतर्गत आते हैं, यानी ऑप्शन बी सही हो गया। अनुच्छेद इकतीस बी में यह कहा गया है कि नौवीं अनुसूची में जितने भी आपके अनु अलग अलग तथ्य रखे जाएंगे, अलग अलग तत्व या कोई ऐसी विधि बनाकर इसमें डाली जाएगी तो उसको जो है न्यायालय में रिव्यू नहीं किया जा सकता है। तो इकतीस बी इन सारी चीजों को बचाता है, यानी ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा। अगला बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बयासी कह रहा है राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने के प्रस्ताव पर सदन के कितने सदस्यों के हस्ताक्षर होने चाहिए। इससे पहले ही मैंने बताया कि सदन के कम से कम एक चौथाई सदस्य उस पर हस्ताक्षर करने चाहिए उस प्रस्ताव पर, वह संकल्प जो सदन में सबसे पहले लाया जाता है। उसके बाद तिरासी नंबर, तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा बयासी का। तिरासी कह रहा है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को मौलिक अधिकारों के स्थगन की शक्ति प्रदान करता है, यानी राष्ट्रपति मौलिक अधिकार पर आपका प्रतिबंध लगा सकता है, मौलिक अधिकारों को न्यून कर सकता है, तो ऐसा कौन सा उसको किस अनुच्छेद में ऐसा अधिकार दिया गया? तो आप सारे लोग जानते हैं अनुच्छेद तीन सौ उनसठ में ऐसा प्रावधान किया गया है कि राष्ट्रपति क्या कर सकता है कि जहां पर ये आपके आदेश आपातकाल लगे हुए हैं वहां पर अनुच्छेद बीस और इक्कीस को छोड़कर वो इन सारे अन्य जितने आपके मौलिक अधिकार हैं उन पर जो है कहीं ना कहीं स्थगन लगा सकता है। अगला बढ़ते हैं, तो इसका ऑप्शन थ्री फिफ्टी नाइन D सही हो जाएगा तिरासी का। चौरासी कह रहा है कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत पिछड़ी जाति आयोग यानी बैकवर्ड क्लासेस कम्युनिटी जो होती हैं इनके लिए मंडल आयोग की नियुक्ति की गई थी। तो आपको मैंने इससे पहले बताया कि जितने भी आपके ये होती हैं बैकवर्ड क्लासेस, उनके लिए सारी चीजें देखरेख करने की सारी जिम्मेदारी, सारा अधिकार किसको दिया गया है? राष्ट्रपति को दिया गया है, और यह अनुच्छेद तीन सौ चालीस में वर्णित है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा बी। ठीक है, कि पिछड़ी वर्गों के लिए जो पिछड़े आपके वर्गों हैं इनकी दशाओं की अन्वेषण के लिए एक आयोग की नियुक्ति राष्ट्रपति अनुच्छेद तीन सौ चालीस के तहत करता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है पचासी नंबर आपका पचासी, पचासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किस प्रधानमंत्री के शासनकाल में संपत्ति के अधिकार, राइट टू प्रॉपर्टी, पहले मूल अधिकारों की जो थी सात तरीके के थे, लेकिन बाद में राइट टू प्रॉपर्टी को हटाया गया था, मैंने बताया आपको फंडामेंटल राइट्स के लेक्चर में। इसमें कह रहा है कि किस शासनकाल में संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से निकाला गया। तो आपको याद होगा बहुत अच्छे से कि मौलिक अधिकारों को निकाला गया था ये चौलीसवें संविधान संशोधन के द्वारा, और उस समय सरकार थी मोरारजी देसाई की। ठीक है, तो उसके द्वारा जो है इसको हटाया गया था संपत्ति के अधिकार को, और संपत्ति के अधिकार को अब एक विधिक अधिकार बनाया गया अनुच्छेद तीन सौ एक के तहत। ये एक आपका लीगल राइट है। अगला कह रहा है छियासी नंबर, भारत निर्वाचन आयोग, बगल में क्वेश्चन चल रहे हैं आप उस पर भी ध्यान देते रहिएगा। कह रहा है भारत निर्वाचन आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। छियासी में आपके क्वेश्चन में कुछ कथन दिए गए हैं, कथन को हमें चेक करना है सही है गलत। पहला कह रहा है यह एक संवैधानिक निकाय है भारतीय निर्वाचन आयोग। दूसरा कह रहा है इसके सदस्यों के वेतन एवं भत्ते भारत की संचित निधि पर भारित होते हैं। तीसरा कह रहा है कि चुनाव के दौरान भ्रष्ट जो गतिविधियों में सम्मिलित व्यक्तियों की योग्यता है इनके प्रकरणों में इसका जो मत होता है, अगर जो है इसने अपना सुझाव दिया कि हाँ फला फला व्यक्ति जो है आपका इसने कुछ ऐसी गतिविधियां की है जो कहीं ना कहीं हमारे जो राजनेताओं के या चुनाव से संबंधित होना चाहिए उसके खिलाफ है, तो इसका जो सुझाव है वो क्या बाध्यकारी होता है। इसमें ऑप्शन जो आपका पहला दिया संवैधानिक निकाय बिल्कुल है। क्यों? क्योंकि हमारे संविधान में इसके बारे में वर्णन है, इसलिए संवैधानिक निकाय है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। दूसरा कह रहा है इसके सदस्यों के वेतन एवं भत्ते भारत की संचित निधि पर भारित, बिल्कुल गलत। ठीक है, संचित निधि पर इसके वेतन और भत्ते भारित नहीं होते हैं। ठीक है, कथन आपका इसमें ए सही हो जाएगा।
यानी केवल एक और तीन, क्योंकि चुनाव के दौरान अगर भ्रष्ट गतिविधियां हुई और उसमें जो व्यक्ति दोषी पाया गया और इसने अगर अपनी सहमत दी, ठीक है, उनके खिलाफ रिपोर्ट की, तो राष्ट्रपति उसके लिए बाध्यकारी होगा कि इसकी जो है सुझाव को वो जरूर माने। अगला कह रहा है सत्तासी नंबर, किसी व्यक्ति को भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए क्या क्या चाहिए? ए बी सी तीन ऑप्शन चार दिए हैं, इनमें से देखें पहला कह रहा है भारत का निवासी होना चाहिए, बिल्कुल गलत है, नागरिक होना चाहिए, निवासी नहीं। दूसरा कह रहा है भारत का नागरिक होना चाहिए और उसकी आयु पैंतालीस वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए, नहीं, क्योंकि राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु हमें पैंतीस वर्ष चाहिए, तो दूसरा भी गलत हो गया। तीसरा कह रहा है राज्यसभा की सदस्यता ही हो तो आवश्यक अर्हता धारण करनी चाहिए, नहीं, राज्यसभा नहीं लोकसभा की सदस्यता ही तो अर्हता उसको धारण करना चाहिए, तो तीसरा भी गलत हो गया। चौथा कह रहा है भारत सरकार के अधीन किसी लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए, हाँ ये बिल्कुल सही है, चौथा ऑप्शन आपका सही होता है सत्तासी का। लाभ का पद जो है ये अनुच्छेद दो सौ एक वन ए में परिभाषित किया गया और उसके साथ ही साथ अनुच्छेद एक सौ इक्यानबे वन ए में दो में है, एक तो आपका एक सौ दो के वन ए में डिफाइन है ऑफिस ऑफ प्रॉफिट, इसको इंग्लिश में बोलते हैं लाभ का पद, ठीक है, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट। और दूसरा आपका ये संसद के सदस्यों के लिए है, जो इसमें व्याख्यान है ये संसद के सदस्यों के लिए है, ध्यान रखिएगा इस चीज को, संसद के सदस्यों के लिए। और एक सौ उन्नीस का जो आपका वन ए है, ठीक है, इसमें जो आपके विधानमंडल के सदस्य होते हैं, राज्य विधानमंडल के, उनके सदस्यों के बारे में ऐसा किया गया है कि लाभ के पद उनके लिए क्या क्या होंगे। तो दो अनुच्छेद इससे संबंधित है, एक सौ दो वन ए और एक सौ उन्नीस आपका वन ए, दोनों इससे हो गए। अगला क्वेश्चन कह रहा है अट्ठासी नंबर क्वेश्चन है कि भारत में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश कितने वर्ष की आयु तक अपने पद पर जो है आसीन रह सकता है? तो इसके लिए जो उम्र फिक्स की गई है वो पैंसठ वर्ष है आपकी, बहुत अच्छे से आपको ध्यान होगा, तो इसका सही हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला उनासी कह रहा है लोकसभा की वर्तमान सदस्य संख्या जो पाँच सौ पैंतालीस है, उनासी नंबर क्वेश्चन, ठीक है, कह रहा है कि जो लोकसभा के मेंबर हैं इनकी संख्या पाँच सौ पैंतालीस जो अभी तक आपके चल रही है, इसमें आगे बोल रहा है इसमें किस वर्ष तक बदलाव नहीं लाया जा सकता है? तो आप जानते हैं कि इस समय अधिकतम जो हो सकती है पाँच सौ बावन हो सकती है हमारे यहाँ, और ये पाँच सौ बावन जो हो सकती है ये आपका दो हज़ार छब्बीस तक फिक्स किया गया है। दो हज़ार छब्बीस तक हुआ क्या था कि इसमें दो हज़ार छब्बीस तक कोई बदलाव नहीं होगा, पाँच सौ बावन ही रहेंगे। उसके बाद जैसा कि आपकी जनगणना होगी उसके हिसाब से सीटें फिक्स की जाएंगी। अगर हम बात करें मूल संविधान की, तो मूल संविधान में केवल पाँच सौ सीटें थी लोकसभा के लिए। उसके बाद जो है इकतीसवां संविधान संशोधन हुआ नाइनटीन सेवेंटी फोर में, ठीक है, इकतीसवां संविधान संशोधन हुआ था और यह संविधान संशोधन आपका हुआ था उन्नीस सौ चौहत्तर में। उन्नीस सौ चौहत्तर में जब संविधान संशोधन हुआ तो सीटें जो मूल रूप से पहले पाँच सौ थी मूल संविधान में, इसको बढ़ा दिया गया और इसको बढ़ाने के बाद किया गया था पाँच सौ सैंतालीस, पाँच सौ से पाँच सौ सैंतालीस किया गया। उसके बाद फिर आपका जो है बाद में जब ये आया है उन्नीस सौ सतासी में गोवा एवं दमन दीव पुनर्गठन अधिनियम, उसमें बढ़ाकर इसको पाँच सौ बावन किया गया था। ठीक है, तो दो हज़ार छब्बीस तक फिक्स होना है। अगला बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका नब्बे है, यानी प्रश्न संख्या नब्बे। नब्बे में आपसे कह रहा है यदि राष्ट्रपति त्यागपत्र देता है, अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि अगर राष्ट्रपति त्यागपत्र दे दे, ठीक है, नब्बे वाला ध्यान से पढ़िए क्वेश्चन, राष्ट्रपति त्यागपत्र दे या हटा दिया जाए या उसकी मृत्यु हो जाए तो उसका पद कौन संभालेगा, कार्यभार कौन संभालेगा। बहुत आसान सा प्रश्न है। ये इसका कार्यभार जो संभालेगा वो उपराष्ट्रपति संभालेगा उस दौरान, तो इसका सही हो जाएगा सी ऑप्शन। इक्यानवे कह रहा है कि एक समय ऐसा था निर्वाचन आयोग एक सिंगल मेंबर बॉडी हुआ करती थी, बात सही है, यानी इसमें केवल एक ही निर्वाचन आयुक्त होता था और यह समय शुरू हुआ था जब इसका गठन उन्नीस सौ पचास में किया गया था। बाद में कह रहा है ये एक सिंगल बॉडी वाला सिस्टम किस वर्ष तक चला, तो आपको ध्यान होगा पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी, पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी तक ये जो आयोग था ये केवल सिंगल बॉडी के रूप में कार्य किया। सोलह अक्टूबर से यह आयोग आपका क्या हो गया था, सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी से यह आयोग आपका त्रिस्तरीय, ठीक है, इसमें त्रिस्तरीय व्यवस्था लागू की गई थी और इसमें तीन आपके मेंबर आ चुके थे, तो ये तीन स्तरीय चला था। हालांकि बाद में इसको फिर से सिंगल बॉडी के रूप में बनाया गया था, लेकिन ये सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी से जो है तीन स्तरीय हो गया था, तो आपको इसका ऑप्शन सही हो जाएगा डी। अगला बढ़ते हैं, बानवे क्वेश्चन कह रहा है कि आपको पता है कि किस संविधान संशोधन को लघु संविधान संशोधन, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन किसको कहा जाता है, किस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को, तो आपको मालूम है जो हमारा बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था इसी को बोलते हैं मिनी कॉन्स्टिट्यूशन। तो आप, आपका अगला हो जाएगा बानवे का ए ऑप्शन सही हो जाएगा कि मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, क्योंकि इसके द्वारा बहुत कुछ किया गया था, आप जानते हैं, क्योंकि मौलिक मौलिक कर्तव्यों को इसके द्वारा जोड़ा गया, उच्च न्यायालय में तमाम ऐसे प्रोसीजर्स थे, न्यायाधीशों को लेकर के विशेष बदलाव किए गए थे, तो ये सारी चीजें आपकी आई थी किसमें, इसी बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। आगे अब हम बढ़ते हैं, उन्नीस सौ छिहत्तर वाला ये अधिनियम था। अगला है तिरानवे क्वेश्चन कह रहा है जब आपको ऊपर के सवाल से पता ही चल गया है, अच्छा क्वेश्चन बना था ये, लघु संविधान किस संविधान संशोधन को कहा जाता है, तो ये बताइए कि इस संशोधन यानी बयालीसवें संविधान संशोधन को किस समिति की रिपोर्ट के आधार पर जो है तैयार किया गया था। तो आप जानते हैं मौलिक कर्तव्यों को स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर लागू किया गया था, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। चौरानबे क्वेश्चन कह रहा है कि सातवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन के तहत एक राज्य में विधान परिषद यानी लेजिस्लेटिव काउंसिल की स्थापना की जाती है, की गई थी कई राज्यों में, तो उसमें कह रहा है कि लेकिन कौन सा एक ऐसा राज्य है जहां विधान परिषद लागू नहीं हुई थी, चौरानबे क्वेश्चन। तो आपको याद है कि मध्य प्रदेश एक ऐसा राज्य आज भी है जहां पर आपका अभी भी विधान परिषद की स्थापना नहीं हुई है, विधानसभा यहां पर मौजूद है। तो ऑप्शन इसमें मध्य प्रदेश को बी दे रखा है, यही आपका सही हो जाएगा। पंचानवे क्वेश्चन कह रहा है बारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो बारहवीं अनुसूची आप जानते हैं कि अनुसूची केवल मूल संविधान में कितनी थी, आठ। आठ के बाद नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं चारों संशोधन के द्वारा जुड़ी। तो जब इनमें संशोधन हुआ तो बारहवीं सबसे लास्ट में जुड़ी और सबसे लास्ट में आपको मालूम है कि पंचायती राज वाला सब कुछ सिस्टम था, तो नगर पालिका से संबंधित है, नगर पालिका के कार्य, क्षेत्राधिकार और उसके दायित्व, तो इससे संबंधित है। तो पंचानवे हो जाएगा आपका नगर पालिका से संबंधित, तो बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। इसमें जो है नगर पालिका वाला जो पूरा है आपका, ठीक है, इसको इस अनुसूची को चौहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के माध्यम से जोड़ा गया था। तिरानवे वाला पूरा प्रोसीजर रहा, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे में जोड़ा गया चौहत्तरवें संविधान संशोधन। और इसमें क्या किया गया था कि एक कानून एक तरीके से क्षेत्राधिकार की इसकी सीमा तय की गई थी, जिसमें अट्ठारह काम नगर पालिका के बताए गए हैं, ठीक है। उन अट्ठारह कार्यों जो है कामों पर नगर पालिका वर्क करती है। पंचानवे के बाद है छियानवे, कह रहा है लोक लेखा समिति में लोकसभा और राज्यसभा के कितने कितने सदस्य होते हैं। लोक लेखा समिति आप जानते हैं, ठीक है, कि इसमें जो सदस्यों का, इसमें कुल सदस्यों की संख्या बाईस है लोक लेखा समिति में, इसमें कुल सदस्य बाईस होते हैं। बाईस में से पंद्रह सदस्य आपके लोकसभा से लिए जाते हैं और बाकी बचे जो सात सदस्य होते हैं ये सात सदस्य आपके राज्यसभा से लिए जाते हैं। दोनों को मिलाकर बाईस सदस्य होते हैं। इसका जो अध्यक्ष होता है लोक लेखा समिति का, ये हमेशा एक विपक्ष का नेता होता है, ठीक है, विपक्ष का नेता होता है। ऐसा एक आज तक जो है चला आ रहा है संसदीय अपनी व्यवस्था में, तो ये विपक्ष का नेता होता है, ठीक है। अगला है क्वेश्चन आपका, क्वेश्चन नंबर आपका है सत्तानवे, बहुत अच्छा प्रश्न है। कह रहा है किस संविधान संशोधन के द्वारा मताधिकार की न्यूनतम आयु इक्कीस वर्ष से घटाकर अठारह वर्ष कर दी गई। तो आपको पता है इकसठवें संविधान संशोधन के द्वारा मताधिकार की जो आयु थी यह इक्कीस वर्ष से कम करके अठारह वर्ष की गई थी, जिससे कि जो युवा आपका पक्ष है वो भी कहीं ना कहीं राजनीतिक व्यवस्था में शामिल हो, राजनीतिक जो आपके एक तरीके से अधिकार हैं उसका लाभ उठा सके। ये नाइनटीन एटी नाइन में हुआ था आपका, तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला है अट्ठानवे नंबर क्वेश्चन, भारत का मैग्ना कार्टा संविधान के किस भाग को कहते हैं? मैंने पहले भी डिस्कस किया कि पार्ट थ्री जो फंडामेंटल राइट्स आपके हैं उनको संविधान का मैग्ना कार्टा कहा जाता है, यानी अधिकार पत्र, मैग्ना कार्टा को हिंदी में बोलते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि निन्यानवे पंचायत के निर्वाचन में चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए? जाहिर सी बात है इक्कीस साल आपको होना चाहिए अगर आप पंचायत का चुनाव लड़ने जा रहे हैं। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। सौ नंबर क्वेश्चन कह रहा है राज्य में जिला न्यायाधीश को निम्नलिखित में से कौन नियुक्त करता है? तो राज्य में जिला न्यायाधीश है या ऊपर की बात है, ठीक है, तो दो ही को ही पावर है, या तो राज्यपाल या तो राष्ट्रपति। तो इसमें ऑप्शन दे रखा है भारत का राज्य का राज्यपाल, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है।
और जानते हैं कि जो आपके इसमें स्टेट का जो आपका न्यायाधीश होता है, स्टेट का न्यायाधीश उस क्षेत्र में आने वाले सारे जितने भी आपके मामले हैं उस क्षेत्र, उसका जितना क्षेत्र क्षेत्राधिकार है उसका सर्वोच्च न्यायिक अधिकारी होता है। ठीक है, इसको जिला एवं सत्र न्यायाधीश भी बोलते हैं कि दीवानी का मामला जो देख रहा, फौजदारी का जो मामला देख रहा, उस हिसाब से इसको अलग अलग न्यायिक जो है अधिकारी बोलते हैं। जो आपके क्रिमिनल केसेस देखता है और जो आपका मुख्य होता है दीवानी के मामले देखता है, उसको जिला एवं सत्र न्यायाधीश भी बोलते हैं। आगे हम बढ़ते हैं, एक सौ एक नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि दो या दो से अधिक परिषदें जो रीजनल काउंसिल होती हैं, हमारे संविधान में भी इनकी व्यवस्था है, इनकी अध्यक्षता कौन करता है? तो इनकी जो आपकी अध्यक्षता करता है वो होता है आपका केंद्रीय मंत्री, कोई भी। अब इसमें केंद्रीय गृह मंत्री दे रखा है, सही है, यही ऑप्शन आपका सही होगा, केंद्रीय गृह मंत्री होता है इसका। आप जानते हैं कि जो ये इस समय अपने यहाँ क्षेत्रीय परिषदें हैं ये छह है आपका, ठीक है, पूर्वी, पश्चिमी, उत्तरी, दक्षिणी, एक मध्य वाला होता है और एक पूर्वोत्तर राज्यों के लिए, तो इतने मिलाकर छह आपकी बनाई गई हैं। अगला है एक सौ दो नंबर, राज्यसभा की गणपूर्ति यानी कोरम कुल सदस्य संख्या का कितना भाग होती है? तो गणपूर्ति यानी जो कोरम होता है, ये क्वेश्चन एक सौ दो नंबर है, ठीक है, गणपूर्ति हमेशा एक बटे दस की होती है, कोरम जो होता है ये एक बटे दस का होता है। अगला क्वेश्चन कह रहा है एक सौ तीन नंबर, संविधान में पहला संशोधन किस वर्ष हुआ? तो आपको याद होगा उन्नीस सौ इक्यावन की बात है जब संविधान का प्रथम संशोधन हुआ था और वो तारीख थी दस मई उन्नीस सौ इक्यावन, जब जवाहरलाल नेहरू ने जो है एक बिल संसद में पेश किया था संशोधन को लेकर के, और यह बिल अठारह जून उन्नीस सौ इक्यावन को संविधान उसके द्वारा जो है संसद के द्वारा पास कर दिया गया था। इसके द्वारा क्या हुआ था, मौलिक अधिकारों में कुछ परिवर्तन किए गए थे विशेष तौर पर। आगे बढ़ते हैं, एक सौ चार नंबर क्वेश्चन, भारत के प्रथम मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन थे? तो डॉक्टर सुकुमार सेन थे प्रथम निर्वाचन आयुक्त। इन्होंने दो चुनाव अपने कार्यकाल में करवाए थे। इनका जो कार्यकाल था ये इक्कीस मार्च उन्नीस सौ पचास से प्रारंभ होकर उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ आपका अट्ठावन तक चला था, उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठावन तक। और प्रारंभ कहां से हुआ था? इक्कीस मार्च उन्नीस सौ पचास से लेकर के। तो इन्होंने अपने कार्यकाल में दो चुनाव करवाए थे। अगला कह रहा है, तो इसका एक सौ चार का ऑप्शन डी सही हो जाएगा। एक सौ पांच कह रहा है कि संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन के प्रावधान, जाहिर सी बात है भाग बीस है, भाग सत्रह जो आपका इसमें दिया है राजभाषा से संबंधित है, भाग अट्ठारह आपात उपबंध से है, भाग उन्नीस आपके विशेष आपके प्रकीर्णों के बारे में उल्लेख है, और भाग बीस जो दिया है यह भाग बीस आपके संविधान संशोधन से है, तो एक सौ पांच का डी सही हो जाएगा। अगला एक सौ छह नंबर क्वेश्चन कह रहा है भारत के नागरिकों के मूल कर्तव्य, जाहिर सी बात है इसे को पहले ही बताया, बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़े गए संविधान में, ठीक है, ये सांविधिक है, संवैधानिक नहीं है, क्योंकि मूल संविधान में इनकी व्याख्या नहीं थी, बाद में ये जोड़े गए, इसलिए सांविधिक है ना कि संवैधानिक। अगला कह रहा है एक सौ सात नंबर क्वेश्चन, बहुत बढ़िया प्रश्न है, लेखानुदान संघ सरकार को कौन सी अनुमति देता है? तो लेखानुदान इसलिए दिया जाता है कि जब मान लो एक सरकार का कार्यकाल पूरा होना वाला है और अगले उसमें बजट जो है पेश करने में थोड़ी सी उसको लेट हो जाए, जो उसकी तारीखें हैं, क्योंकि मार्च तक अपना होता है, अप्रैल तक, ठीक है, तो उसमें प्रारंभ होने से अगर मान लीजिए लेट हो गया, वो बजट पेश नहीं कर पाई, तो अपने खर्चों के लिए वो संसद में एक जो है बिल पेश करके लेखानुदान मांग लेती है। अधिकतर ये चार माह का होता है। लेखानुदान के माध्यम से उसका जो व्यय होता है वो व्यय संसद उसे प्रोवाइड करा देती है। तो लेखानुदान की व्यवस्था ये आती है, क्योंकि इकतीस मार्च को हमारा बजट खत्म हो जाता है और अगला बजट पेश करने तक अगर बजट पेश नहीं हुआ, मान लो नई सरकार चुन के आ गई, तो वो अपना खर्चा कहाँ तक चलाएगी, इसके लिए लेखानुदान की विशेष व्यवस्था अपने यहाँ। तो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा यही, निश्चित अवधि के लिए भा, भारतीय संचित निधि से धन निकालने की अनुमति, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला एक सौ आठ नंबर प्रश्न, समान कार्य के लिए समान वेतन किस प्रकार का अधिकार है? आप जानते हैं समान कार्य के लिए समान वेतन, ये आर्टिकल आपके उनतालीस ए में व्याख्यानित है और छत्तीस से इक्यावन तक नीति निर्देशक तत्व हैं, तो जाहिर सी बात है ये नीति निर्देशक तत्वों का एक अंग है, तो इसमें सही हो जाएगा राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, यानी ऑप्शन आपका डी। अगला एक सौ नौ नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता, जाहिर सी बात है आर्टिकल उन्नीस में छह प्रकार के आपके जो दिए गए हैं, ठीक है, अधिकार हमें मौलिक अधिकार, उनमें प्रेस की स्वतंत्रता आर्टिकल उन्नीस ए के अंतर्गत आती है, ठीक है, उन्नीस ए के अंतर्गत आती है। इसमें ए जो आपका उन्नीस ए है ये बोलता है right to speech and expression, यानी वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता हमें प्रदान करता है। छह प्रकार के इसमें है। दूसरा आपका शांतिपूर्ण और निरायुध सम्मेलन के लिए है उन्नीस बी। उन्नीस सी आपका है संगम या संघ बनाने के लिए, अगर आप संघ बनाना चाहते हैं तो आपको उन्नीस सी आजादी देता है। चौथा कह रहा है भारत के राज्य क्षेत्र में सर्वत्र आवाज संचरण, आने जाने की सारी व्यवस्था आपको ये देता है आपका। अगला कह रहा है भारत के राज्य क्षेत्र के किसी भाग में रहने की सुविधा, अब तो जम्मू कश्मीर भी आपका हो गया। अगला कह रहा है उसके बाद किसी वृत्ति, उपजीविका, व्यापार या कारोबार करने का अधिकार होगा, ये भी आपका एक उन्नीस छह का पार्ट है। उन्नीस ए के तहत ही प्रेस की स्वतंत्रता है, यानी जो प्रिंटिंग प्रेस चाहे आपका मीडिया है चाहे जो है, वेबसाइट चलाने का अधिकार भी उन्नीस ए के तहत आता है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। एक सौ दस नंबर प्रश्न कह रहा है निम्न में से कौन सी संसदीय व्यवस्था की विशेषता नहीं है। एक सौ दस नंबर प्रश्न पर चलते हैं। प्रश्न आपको इधर दिख रहे होंगे, आपने पढ़ लिया होगा। इसमें सबसे पहला कह रहा है दोहरी शासन दोहरी शासनात्मक व्यवस्था, बिल्कुल सही, हमारे यहाँ लोकसभा केंद्र सभा है, विधान आपका राज्यसभा। अगला कह रहा है बहुमत दल का शासन, बिल्कुल सही है, बी ऑप्शन भी सही है। तीसरा कह रहा है शासन का नेतृत्व प्रधानमंत्री के हाथों में होता है, बिल्कुल सही है। चौथा कह रहा है इस व्यवस्था में राष्ट्रपति द्वारा निचले सदन का विघटन नहीं किया जा सकता, नहीं राष्ट्रपति कर सकता है, तो ऑप्शन डी आपका सही नहीं है और सारे आपके सही है, विशेषताएं हैं। एक सौ ग्यारह बोल रहा है भारतीय संसद किससे मिलकर बनती है, क्वेश्चन नंबर एक सौ ग्यारह।
ठीक है, शुरुआत में जिनको इंटरेस्ट होता है पॉलिटी में यही उठाते हैं। तो संसद आपका जो है, संसद का गठन तीन अंगों से मिलकर होता है। आपका पहला अंग इसका जरूरी है राष्ट्रपति, दूसरा अंग आपका होता है लोकसभा और राज्यसभा तीसरे अंग के तौर पर आती है। तो इन तीनों का से मिला करके भारतीय संसद का निर्माण होता है। इसीलिए संसद के ये दोनों सदन अगर कोई बिल पेश करते हैं तो राष्ट्रपति जब तक उस पर साइन नहीं करेगा वो कानून नहीं बनेगा। ठीक है, कोई बिल आएगा तो राष्ट्रपति की मंजूरी इसलिए जरूरी है क्योंकि वह संसद का एक अभिन्न अंग है। अगला प्रश्न है इसमें एक सौ तेरह नंबर, भारत एक कल्याणकारी राज्य है या कहां से पता चलता है? तो हमारे नीति निदेशक तत्वों में दिया है। नीति निदेशक तत्व यानी नीति निदेशक सिद्धांत जो है उसमें लिखा है कि कल्याणकारी राज्य की स्थापना के लिए हमेशा हम अग्रसर रहेंगे सरकारें। तो एक सौ तेरह का डी सही हो जाएगा। चौदह कह रहा है कि निम्न में से कौन भारत के राष्ट्रपति की इच्छा तक ही अपने पद पर बना? लोकसभा अध्यक्ष राष्ट्रपति की इच्छा पर नहीं डिपेंड करता, निर्वाचन आयुक्त नहीं, उसका कार्यकाल है। राज्यपाल यही एक ऐसा है जो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत तक उसकी जो है अपनी पद पर आसीन रहता है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला कह रहा है एक सौ पंद्रह नंबर, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जिसको आप कैग बोलते हैं, ठीक है, कैग का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? छह वर्षों का होता है। कैग का कार्यकाल जो होता है ये छह वर्षों का होता है। आगे छह वर्ष या पैंसठ साल, जो भी अगर उसकी आयु पैंसठ वर्ष पूरी हो गई तो वो रिटायर हो जाएगा कार्यकाल में, और अगर उसकी आयु पैंसठ वर्ष नहीं पूरी हो रही और छह वर्ष कार्यकाल पूरा हो गया तब भी वो रिटायर हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। एक सौ सोलह नंबर प्रश्न कह रहा है निम्न में से कौन संसद के दोनों सदनों में बोलने, अन्य कार्यवाहियों में भाग लेने परंतु वोट देने का अधिकार नहीं रखता? तो इसमें आपका भारत का अटॉर्नी जनरल जो है इसको ऐसा अधिकार मिला है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। और आप जानते हैं कि अनुच्छेद छिहत्तर ए के तहत राष्ट्रपति जो है अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति करता है। अगला है आपका एक सौ सत्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से कौन सा कथन गलत है? भारत में एकल नागरिकता का प्रतिबंध प्रबंध है, बिल्कुल सही है, हमारे यहाँ एक ही नागरिकता है। दूसरा कह रहा है भारत में केंद्र और राज्यों की नागरिकता अलग अलग होती है, बिल्कुल गलत है, क्योंकि भारत में आप भारत के नागरिक हैं, मतलब हर राज्य में कहीं भी रहें आप भारत के नागरिक हैं। अगला कह रहा है एक सौ अट्ठारह नंबर, भारत की नागरिकता किस तरह से समाप्त होती है? स्वैच्छिक त्याग द्वारा, बिल्कुल आप चाहें तो अभी लिख कर देते हैं कि हम भारत के नागरिक नहीं रहना चाहते, आपकी नागरिकता समाप्त। बर्खास्तगी द्वारा, हाँ सरकार चाहे तो आपको बर्खास्त कर सकती है, मैंने नागरिकता में आपको पढ़ाया भी है, लेक्चर पढ़ा हुआ है। नागरिकता से वंचित करके बिल्कुल सरकार कर सकती है, अगर आपने देशद्रोह का कोई काम किया या युद्धकाल के दौरान शत्रु देश की मदद कर दी, या आप कहीं पर जो है भारत के नागरिक नहीं हैं और आप नागरिकता ले लिए हैं और वो भी फर्जी दस्तावेज के सहारे, तब भी आपकी नागरिकता भारत सरकार आपसे छीन सकती है। अगला है एक सौ उन्नीस नंबर प्रश्न, तो इसका एक सौ अठारह का डी सही होगा, यानी सारे के सारे। एक सौ उन्नीस नंबर कह रहा है कौन सा सुमेलित नहीं है। पहला कह रहा है समता का अधिकार अनुच्छेद चौदह से अठारह, बिल्कुल सही है। दूसरा शोषण के विरुद्ध अधिकार तेईस से चौबीस सही है। धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार उनतीस, ये बिल्कुल आपका गलत है क्योंकि धर्म की स्वतंत्रता पच्चीस से अट्ठाईस तक आती है, ठीक है। फंडामेंटल राइट्स में मैंने आपको पढ़ाया भी है। अगला एक सौ बीस नंबर प्रश्न, निम्न में से कौन सा कथन गलत है। सबसे पहला कह रहा है संपत्ति के अधिकार को चौवालीसवें संविधान संशोधन के बाद हटाया गया, बिल्कुल सही है, इसी के सहारे से हटाते हैं। अगला कह रहा है संपत्ति का अधिकार अब मात्र एक नैतिक अधिकार, मैंने आपको बताया था इससे पहले भी डिस्कशन में, संपत्ति का अधिकार नैतिक नहीं विधिक अधिकार है, लीगल राइट है, अनुच्छेद तीन सौ एक के तहत इस समय जोड़ा गया है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला है एक सौ इक्कीस नंबर प्रश्न, भारत शिक्षा का अधिकार किस उम्र के बच्चों के लिए बनाया गया। तो आपको बहुत अच्छे से ध्यान है, शिक्षा का अधिकार जो है ये छह वर्ष से चौदह वर्ष तक की आयु के लिए राज्य क्या करेगा, बच्चों के लिए शिक्षा का प्रबंध करेगा। और ये छह आपका जो है, जो छियासठवां संविधान संशोधन हुआ था, कब? छियासठवां संविधान संशोधन ये हुआ था दो हज़ार दो में, ठीक है, दो हज़ार दो में इसके द्वारा इसको संविधान में जोड़ा गया है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा राज्य प्रोवाइड करेगा, किसके द्वारा? छियासठवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा। अगला क्वेश्चन है आपका एक सौ बाईस नंबर, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? अनुच्छेद इक्कीस का का संबंध शिक्षा के अधिकार से है, बिल्कुल सही है, ठीक है। दूसरा कह रहा है आपका इक्कीस ए, जो इससे पहले मैंने डिस्कस किया वो इक्कीस ए ही था, उसी का क्वेश्चन ये भी बना है, बढ़िया। दूसरा कह रहा है इसमें छह वर्ष से चौदह वर्ष तक के बच्चों को मुफ्त शिक्षा, बी ऑप्शन कह रहा है शिक्षा का अधिकार अधिनियम दो हज़ार आठ में संसद ने पारित किया, गलत है, मैंने अभी बताया दो हज़ार दो में हुआ था। आगे बढ़ते हैं तो इसका बी ऑप्शन आपका असत्य हो जाएगा। एक सौ तेईस नंबर, निम्न में से कौन से मूल अधिकार राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान स्वतः समाप्त नहीं होते? मैंने आपको चर्चा की थी इससे पहले कि अनुच्छेद बीस और इक्कीस आपके एक ऐसे अधिकार है जो स्वतः समाप्त नहीं हो सकते, क्योंकि राइट टू लिव भारतीय संविधान में जीने का अधिकार है, मरने का नहीं। अगर आपने सुसाइड किया तो आपको पुलिस उठा ले जाएगी, अगर बचे तो, ठीक है। उसके बाद तो पुलिस आपको देखेगी और तमाम ऐसे न्यायालय हैं जो आपको कुछ दिन के लिए भेज देंगे कहीं मानसिक चिकित्सालय में कि इसका इलाज करवाओ, तो इसीलिए सुसाइड करना अपराध है अपने यहाँ। अगला है इसके बाद एक सौ चौबीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से कौन सा कथन राज्य विधानमंडल के बारे में सही नहीं। पहला कह रहा है संविधान के छठवें भाग में राज्य विधानमंडल के गठन की बात बिल्कुल सही। दूसरा कह रहा है एक सौ अड़सठ से दो सौ बारह बिल्कुल सही कार्यकाल की बात है। वर्तमान में केवल सात राज्यों में विधान परिषद है, देखिए सात राज्य नहीं, असम भी घोषित कर रखा है तो आठ हो गए हैं, इसलिए इसको ध्यान रखिएगा। आठ राज्यों में विधान परिषद है, कौन कौन से हैं? आंध्र प्रदेश आपका है, बिहार है, उसके बाद उत्तर प्रदेश है, कर्नाटका आता है, महाराष्ट्र आता है, तेलंगाना, जम्मू और कश्मीर, ये सात तो थे ही, असम में भी हो गया तो आठ।
ठीक है, इसलिए ये सी ऑप्शन गलत हो जाएगा। एक सौ पच्चीस कह रहा है राज्य विधान परिषद में सदस्यों की न्यूनतम संख्या कितनी हो सकती है? न्यूनतम राज्य विधान परिषद में चालीस होते हैं, ध्यान रखिएगा दिमाग में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक सौ छब्बीस नंबर, राष्ट्रीय आपातकाल के समय संसद द्वारा राज्य विधानसभा का कार्यकाल एक बार में कितने वर्ष के लिए? एक बार में संसद चाहे तो वो एक साल के लिए बढ़ा सकती है, बारह महीने के लिए, ठीक है, और कितनी भी बार बढ़ा सकती है ये संसद पर डिपेंड है, तो एक सौ छब्बीस का बी हो जाएगा। अगला एक सौ सत्ताईस नंबर कह रहा है निम्न में से कौन सा अनुच्छेद कहता है कि राज्य में राज्यपाल होगा? तो एक सौ तिरपन जो आपका अनुच्छेद है इसमें लिखा हुआ है भारत के एक राज्य या एक से अधिक राज्यों के लिए एक राज्यपाल की नियुक्ति हो सकती है, तो एक सौ तिरपन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला बढ़ते हैं, इसके बाद एक सौ अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, एक सौ अट्ठाईस में किसी राज्य के लोक सेवा आयोग के सदस्यों को कौन पद से हटा सकता? तो राज्य लोक सेवा आयोग है, राज्य लोक सेवा आयोग में राष्ट्रपति की चलेगी, ठीक है, राष्ट्रपति को यह अधिकार है, तो एक सौ अट्ठाईस का आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। एक सौ उनतीस नंबर प्रश्न, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं? तो हमें ऑप्शन देखने पड़ेंगे, आपको बगल में पेपर दिख रहा है। ऑप्शन पहला कह रहा है अनुच्छेद एक सौ तिरपन राज्य का राज्यपाल, पहले ही अभी बताया, सही है। दूसरा एक सौ पचपन राज्यपाल की नियुक्ति, ठीक है, सही है। तीसरा कह रहा है एक सौ पैंसठ राज्य का महाधिवक्ता, बिल्कुल सही है। चौथा कह रहा है आपका दो सौ तैंतीस राज्यपाल की अध्यादेश जारी करने की शक्ति। जब मैंने अभी इससे पहले ही आपको पूरा बताया है, ठीक है, कि कहां से कहां तक सारी चीजें दी हुई है, तो इसमें दो सौ तैंतीस जो दिया है, दो सौ तैंतीस में आपके जिला एवं सत्र न्यायाधीश के बारे में पूरी व्याख्या है, तो यह डी आपका गलत हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, एक सौ तीस नंबर है, राज्य का महाधिवक्ता कितने समय के लिए चुना जाता है? तो राज्य का महाधिवक्ता इसका कार्यकाल नहीं फिक्स है, ठीक है, ये पूरा का पूरा राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत ही कार्य करता है, तो इसका कार्यकाल कहीं फिक्स नहीं है, ठीक है। अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के अंतर्गत जो है राज्यपाल महाधिवक्ता की नियुक्ति भी करता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला है एक सौ इकतीस नंबर प्रश्न, वर्तमान में भारतीय संविधान में कितनी राजभाषाएं वर्णित है? तो आप जानते हैं बाईस राजभाषाओं का उल्लेख हमारे भारतीय संविधान में है इस समय मौजूदा। अगला एक सौ बत्तीस नंबर प्रश्न, निम्न में से कौन सा अनुच्छेद सुमेलित नहीं है? अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस संघ की राजभाषा, बिल्कुल सही। तीन सौ चौवालीस राजभाषा पर संसदीय समिति एवं आयोग, बिल्कुल सही है। तीन सौ पैंतालीस राज्य की परिभाषा, और तीन सौ इक्यावन कह रहा है उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों के राज्य भाषा, नहीं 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 नहीं, तीन सौ इक्यावन नंबर जो आपका है, तीन सौ इक्यावन है, ये आपका दिया है हिंदी भाषा के विकास के लिए है, ठीक है, हिंदी भाषा के उत्थान के लिए, विकास के लिए ये तीन सौ इक्यावन में है, ऐसा वर्णन इसमें नहीं है, तो आपका डी गलत हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, एक सौ तैंतीस नंबर, यदि किसी व्यक्ति को उच्चतम न्यायालय में आपका पी I L दाखिल करना है, यानी जनहित याचिका या जिस, जिसको जहिया बोलते हैं, दाखिल करना है, तो याचिका किस भाषा में लिखी जानी चाहिए? आपको पता है कि याचिका हमेशा कोर्ट की जो भाषा है अंग्रेजी है, तो अंग्रेजी में लिखना चाहिए आपको। एक सौ चौंतीस नंबर प्रश्न, केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो आपको याद है कि दो हज़ार पाँच में आया था सूचना का अधिकार अधिनियम, उसी के अंतर्गत इसकी स्थापना हुई थी।
आगे बढ़ते हैं, एक सौ छत्तीस नंबर प्रश्न, केंद्रीय सूचना आयोग में कितने सदस्य होते हैं, यानी मुख्य सूचना आयुक्त सहित, प्रश्न आपका जैसा दिया है तो मुख्य सूचना आयुक्त सहित जो होते हैं इनकी अधिकतम संख्या दस हो सकती है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। एक सौ सैंतीस नंबर प्रश्न कह रहा है भारत के महान्यायाधीश को पद से कैसे हटाते हैं? तो भारत के महान्यायवादी को अगर पद से हटाना है तो पद से हटाने के लिए इसको क्या होना चाहिए, राष्ट्रपति द्वारा केंद्र सरकार की सिफारिश पर इसको पद से हटा दिया जाता है। ठीक है, एक सौ अड़तीस आपका सुमेलित कौन सा नहीं, छिहत्तर में कह रहा है कि पहला जो आपका दिया है ऑप्शन अनुच्छेद छिहत्तर भारत के न्यायवादी सही है। दूसरा कह रहा है अठासी, अनुच्छेद अठासी यानी आर्टिकल अट्ठासी, इसमें भारत के महान्यायवादी के संसद के सदनों और समितियों से जुड़े अधिकार बिल्कुल सही है। तीसरा कह रहा है अनुच्छेद एक सौ पाँच भारत के महान्यायवादी की शक्तियां, हाँ वर्णित है इसमें। एक सौ पैंसठ में कह रहा है भारत के महान्यायवादी का वेतन नहीं, एक सौ पैंसठ में राज्य के महाधिवक्ता का वर्णन है तो एक सौ पैंसठ तो ये होगा ही नहीं। ठीक है, तो यही आपका गलत हो जाएगा डी। एक सौ उनतालीस नंबर प्रश्न पर आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सा कथन भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के बारे में सही नहीं है? तो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के बारे में अगर देखें इसमें तो ऑप्शन बी कह रहा है इसका नियंत्रण केवल केंद्र सरकार के स्तर तक होता है, बिल्कुल गलत है, केंद्र और राज्य सरकार दोनों के स्तर तक होता है। ठीक है, तो बी वाला आपका एक सौ उनतालीस का गलत हो जाएगा। एक सौ चालीस नंबर प्रश्न में कह रहा है भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कितने वर्ष के लिए की जाती है? तो नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कार्यकाल छह वर्ष होता है, हम सभी जानते हैं, ए सही हो जाएगा। अगला है एक सौ इकतालीस, भारतीय संविधान के किस भाग में राज्य लोक सेवा आयोग और संघ लोक सेवा आयोग की स्थापना है? तो चौदहवां भाग चौदह इन्हीं दोनों से रिलेटेड है, भाग में मैंने आपको पढ़ाया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एक सौ बयालीस नंबर प्रश्न कह रहा है राज्य लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष और सदस्य किसको इस्तीफा देंगे? तो लोक सेवा आयोग मैंने बताया राष्ट्रपति जब उनको हटाएगा तो इस्तीफा भी राष्ट्रपति को ही जाता है इनका, तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला कह रहा है एक सौ तैंतालीस, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं? राष्ट्रीय महिला आयोग उन्नीस सौ बानवे बिल्कुल सही है, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग उन्नीस सौ तिरानवे ये भी सही है, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग दो हज़ार दो दिया ये भी उन्नीस सौ तिरानवे है, तो यही सी आपका गलत हो जाएगा। अगला कह रहा है कि एक सौ चौवालीस निम्न में से कौन सा संवैधानिक निकाय नहीं है, यानी जिसका उल्लेख संविधान में ना हो वो संवैधानिक निकाय नहीं है। अब इसमें आप देख लो, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग बिल्कुल सही है, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग, ठीक है। और अगला देख रहा है, अच्छा संवैधानिक निकाय है ऐसा पूछा है आपका प्रश्न, तो संवैधानिक निकाय यानी जिसका उल्लेख संविधान में है, तो केवल राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग ही एक आपका ऐसा है जिसका उल्लेख भारतीय संविधान में है, अन्य जो तीन दिए हैं इनका उल्लेख नहीं है, इसलिए ये सम, आपके सांविधिक निकाय है, यानी जिनका उल्लेख संविधान में नहीं था बाद में उनको किसी बिल वगैरह के माध्यम से बनाया गया। एक सौ पैंतालीस नंबर प्रश्न कह रहा है निर्वाचन आयोग का के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? पहला कह रहा है यह एक अस्थायी और स्वतंत्र निकाय, बिल्कुल सही है भैया।
दूसरा कह रहा है इसे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और नगर निगमों के चुनाव, नगर निगम का चुनाव आपका निर्वाचन आयोग नहीं करवाता है, तो दूसरा ऑप्शन हमारा गलत मिल गया। एक सौ छियालीस कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कार्य निर्वाचन आयोग का नहीं है। पहला, लोकसभा, विधानसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति का चुनाव कराना, बिल्कुल इसका कार्य है। दूसरा कह रहा है राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करना, बिल्कुल इसका कार्य है। तीसरा है किसी संसद सदस्य की मान्यता अपने विचार से रद्द करना, नहीं, अपने विचार से नहीं, उसका मत मांगा जाता है भाई, तो इसलिए वो राष्ट्रपति से परामर्श लेके ऐसा करता है, तो यहीं से आपका गलत हो जाएगा। एक सौ सैंतालीस कह रहा है निम्न में से कौन सा अनुच्छेद वित्त आयोग के गठन की बात करता है। तो आप जानते हैं वित्त आयोग के गठन की सारी बातें अनुच्छेद दो सौ अस्सी में की गई हैं, तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। एक सौ अड़तालीस नंबर प्रश्न, वित्त आयोग अपनी रिपोर्ट किसको देता है? तो जाहिर सी बात है राष्ट्रपति को सौंपता है। एक सौ उनचास नंबर कह रहा है कौन सा कथन सही नहीं है। कथनों को हम देखते हैं। प्रथम वित्त आयोग का गठन उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया, बिल्कुल सही है। दूसरा कह रहा है अनुच्छेद दो सौ इक्यासी का संबंध वित्त आयोग की अनुशंसाओं से है, रिकमेंडेशन, बिल्कुल सही है। सी कह रहा है वित्त आयोग की सिफारिशें केंद्र सरकार के लिए सलाहकारी होती हैं, बाध्यकारी नहीं, बिल्कुल सही है। डी कह रहा है वित्त आयोग का गठन छह वर्ष के लिए, बिल्कुल गलत है, पांच वर्ष के लिए होता है, ठीक है, तो एक सौ उनचास का डी हो जाएगा। अंतिम प्रश्न एक सौ पचास पॉलिटी का, निम्न में से किस समिति की सिफारिशों के आधार पर भारत में पंचायती राज का उदय हुआ था? तो पंचायती राज बलवंत राय मेहता समिति की अनुशंसा पर हुई थी। एक बार जरूर आप सारे के सारे लोग टेस्ट में जरूर पार्टिसिपेट करें। अगला जो टेस्ट होने जा रहा है कैसा हो रहा है अपने दोस्तों को भी जरूर बताएं, सारे लोगों को इसको ज़्यादा से ज़्यादा जोड़िए और जो भी आपकी प्रतिक्रिया होती है, जो भी हमसे सवाल होते हैं हमारे फेसबुक ग्रुप पर, टेलीग्राम पर और नीचे इस डिस्क्रिप्शन में आप जरूर comment करें, एक बार बताएं जरूर कि हमारा टेस्ट कैसा लगा आपको। धन्यवाद।